नमस्ते दोस्तों, welcome back my channel latest news. तो latest News में आप सभी का स्वागत है। तो फाइनली गाइस, जितने भी स्टूडेंट ने स्क्रूटनी या फिर रिवोल्यूशन के लिए फॉर्म अप्लाई किया है, सभी स्टूडेंट को बेसब्री से इंतजार है कि आखिर में उनका Result है कब आएगा। तो गाइस, आज की वीडियो में हम सब जानने वाले हैं कि स्क्रूटनी और रिवोल्यूशन का Result डेट हुआ कंफर्म। गाइस, कुछ ऑफिशियल अपडेट है जो मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा, ताकि गाइस आपको ट्रस्ट हो पाए कि आपका जो Result है इतने तारीख तक हंड्रेड परसेंटेज आ जाएगा। एंड गाइस, हम बात कर लेते हैं कि इन सभी छात्रों के हंड्रेड परसेंट नंबर बढ़ेंगे, जो मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। तो प्लीज़ आप वीडियो को स्किप करके मत देखना, हर एक पार्ट आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए गाइस, मैं देरी के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस, यहाँ पे स्क्रीन पे आप देख पाएंगे एक नोटिस है, ऑफिशियल नोटिस है, जो bteup उन्नीस बारह दो हज़ार उन्नीस को जारी किया था। गाइस, ये दो हज़ार उन्नीस की नोटिस है। अब गाइस, मैं आपको दो हज़ार उन्नीस की नोटिस इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आपको पता चल सके कि दो हज़ार उन्नीस में जो बैक पेपर हुआ था वो कब हुआ था और जो आपका रिवोल्यूशन या फिर स्क्रूटनी का Result वो कब आया था। तो ऐसे में गाइस आपको कंफर्म डेट पता चल सकता है कि इतने तारीख तक अगर आपका Result दो हज़ार उन्नीस में आया हुआ था तो इस बार आपका इतने तारीख तक आ सकता है। एंड गाइस, यहाँ पे आपको सब कुछ डिटेल से बताया जाएगा, तो प्लीज़ आप वीडियो को स्किप करके मत देखना। ओके, तो गाइस यहाँ पे क्या है, सबसे पहले गाइस आप स्क्रीन पे देख पाएंगे दिनांक बीस बारह दो हज़ार उन्नीस को आयोजित होने वाली विशेष बैक पेपर परीक्षा दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को निरस्त किए जाने के संबंध में, मतलब गाइस की जो आपका एग्जाम होना हो, होना था विशेष बैक पेपर का बीस बारह दो हज़ार उन्नीस को, मतलब गाइस की आपका दिसंबर महीने में होना था, लेकिन उसको कैंसिल करके एक नया डेट जारी किया गया। तो यहाँ पे देख पाएंगे आप कि उपरोक्त विषय अवगत है कि परिषद द्वारा आयोजित विशेष बैक पेपर परीक्षा दिसंबर दो हज़ार उन्नीस हेतु आपकी संस्था को परीक्षा केंद्र निर्धारित किया गया है एवं दिनांक सात बारह दो हज़ार उन्नीस से छब्बीस बारह दो हज़ार उन्नीस के मध्य उपरोक्त परीक्षाएं आपके परीक्षा केंद्र पर प्रचलित हैं। अपर सॉरी अपरिहार्य कारणवश दिनांक बीस बारह दो हज़ार उन्नीस को दोनों परिपालियों में आयोजित होने वाली विशेष सॉरी विशेष बैक पेपर परीक्षा को निरस्त किया जाता है। तो गाइस आपका जो न्यू डेट क्या था, सात बारह दो हज़ार उन्नीस से लेकर छब्बीस बारह दो हज़ार उन्नीस आपका ये न्यू डेट आया था। तो गाइस मतलब कि आपका जो एग्ज़ाम हुआ था ये दिसंबर महीने में हुआ था। तो इस बार भी गाइस मैं आपको वही बोल रहा हूँ कि आपका दिसंबर में या फिर जनवरी में आपका जो विशेष बैक पेपर का परीक्षा है इसको आप आयोजित कर दिया जाएगा। और आपका यहाँ पे कंफर्म है गाइस कि आपका जो बैक पेपर होगा वो दिसंबर या फिर जनवरी मंथ में डेफिनेटली आपका लिया जाएगा। लेकिन गाइस जितने भी स्टूडेंट हैं उनके दिमाग में बस एक ही क्वेश्चन चल रहा है कि आखिर में bteup अपना स्क्रूटनी और रिवोल्यूशन का Result कब जारी करेगा। ओके, तो गाइस यहाँ पे कुछ और नोटिस है, यहाँ पे आप देख पाएंगे।
तो गाइस मतलब कि इस नोटिस में क्या है कि यहाँ पे बैक पेपर के रिगार्डिंग ही, मतलब गाइस जितने भी स्टूडेंट स्टूडेंट को बैक लगा था उनको यहाँ पे गाइस ना कि जो नंबर गाइस मैंने आपको बताया था ना कि आपको जो नंबर बढ़ेंगे, मतलब कि मैंने आपको बताया कि थंबनेल पे कि आपके हंड्रेड परसेंटेज नंबर बढ़ेंगे। मतलब जितने भी छात्रों ने स्क्रूटनी या फिर रिवोल्यूशन के लिए फॉर्म अप्लाई किया है उनके हंड्रेड परसेंटेज नंबर बढ़ेंगे। तो गाइस यहाँ पे इसी नोटिस में बताया जा रहा है कि देखिए कि परिषद द्वारा आयोजित की जाने वाली विषम सेमेस्टर, गाइस आपका जो विषम सेमेस्टर है यहाँ पे एंड परीक्षा दो हज़ार इक्कीस प्रथम, तृतीय, पंचम एवं विशेष बैक पेपर परीक्षा दो हज़ार इक्कीस में सम्मिलित होने वाले पात्र छात्र छात्राओं को सेमेस्टरवार सूची एवं परीक्षा आवेदन पत्रों में हार्ड कॉपी तथा परीक्षा शुल्क एवं परीक्षा आवेदन पत्र शुल्क तथा अंक तालिका शुल्क के ट्रेजरी चालान मूल प्रति प्रेषण विषय में। तो गाइस मतलब कि यहाँ पे बेसिकली आप अगर इसको पॉज करके पढ़ लेंगे ना तो यहाँ पे गाइस आपका जो मतलब कि टाइम है बताया जा रहा है कि आपका जो बैक पेपर है क्या हुआ था एंड कितने संस्था में लिया गया था। तो गाइस बेसिकली अगर आप इसको पढ़ लेंगे तो आपको डेफिनेटली आइडिया लग जाएगा गाइस ये प्रीवियस आपका ये प्रीवियस ईयर का ये नोटिस है। गाइस यहाँ पे देख पाएंगे अपना ये पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस मतलब कि दो हज़ार इक्कीस का ये नोटिस है। तो गाइस मतलब कि आपको मैं बता दूं कंफर्म कि जो आपका स्क्रूटनी या फिर रिवोल्यूशन का Result है वो अक्टूबर मंथ में गाइस आने के मोस्टली चांसेस है कि आपके अक्टूबर मंथ में आएंगे। और गाइस आपके 30 अक्टूबर तक गाइस डेफिनेटली आपके एग्ज़ाम है, सॉरी आपका जो मतलब सॉरी आपका जो Result है वो स्क्रूटनी रिवोल्यूशन फॉर्म का आ जाएगा। क्योंकि गाइस देखिए कि आपका जो स्क्रूटनी सॉरी आपका जो बैक पेपर होगा तो बैक पेपर में आपको देना है, आपको दिसंबर में या फिर जनवरी में आपका एग्जाम होगा। तो ऐसे में गाइस कि आपका जो Result है आने के चांसेस है कि मोस्टली चांसेस है कि आपका जो अक्टूबर महीने में आ जाएगा। लेकिन गाइस कुछ और भी अपडेट है जो मैं आपको लाइव प्रूफ दिखा देता हूं ताकि आपको उनके बारे में कुछ बेसिक नॉलेज हो पाए एंड आप इस पर ट्रस्ट कर पाएँ। ओके, तो गाइस मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ वेट यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे जावेद मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा सर की तरफ से एक latest update है। ये अपडेट में बताया जा रहा है कि पॉलिटेक्निक के जो छात्र रिवोल्यूशन के परिणाम का इंतजार कर रहे हैं अक्टूबर माह में कर रहे हैं, मुझे नहीं लगता है कि अक्टूबर में Result आएगा। इंतजार करने वाले को निराशा हाथ लगेगी। मतलब ऐसे इनका मानना है कि जो आप Result है वो अक्टूबर मंथ में नहीं आएगा और ये मतलब कि इसमें दो दो महीने का समय लगेगा, इनका यही मानना है। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे समय लगने की कोई भी गुंजाइश नहीं है। यहाँ पे कुछ नोटिस भी नोटिस है जो नोटिस आपको साफ साफ बताती हैं कि जो आपका एग्ज़ाम हुआ था उसका Result जो आया था, सॉरी जो आपका स्क्रूटनी और रिवोल्यूशन का Result आया था वो पंद्रह या बीस दिनों के अंदर आया हुआ था। तो ऐसे में मोस्टली चांसेस गाइस कि आपका तीस दिन लग सकता है। तो गाइस मतलब कि आपका अक्टूबर तक आ सकता है। गाइस ये मैं प्रीवियस ईयर के रिगार्डिंग बता रहा हूँ, ना कि मैं कोई इसके रिगार्डिंग ऑफिशियल अपडेट है। एंड गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे, यहाँ पे आपको बताया भी जा रहा है कि सम सेमेस्टर परीक्षा मई दो हज़ार बाईस हेतु शैक्षिक कैलेंडर के निर्धारित के संबंध में। तो गाइस यहाँ पे शैक्षिक कैलेंडर आप देख सकते हैं, जो गाइस आपका हुआ था, कब सेशनल हुआ था, आपका क्या हुआ था, यहाँ पे अगर आप इसको भी देख देख लेंगे गाइस आपको आइडिया लग जाएगा। ओके, तो गाइस मैंने आपको सब कुछ डिस्कस कर दिया है। और गाइस नंबर नंबर बढ़ने की बात करें तो गाइस मोस्टली चांसेस है कि बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके एक से दस नंबर तक बैक लगे हैं, उनके नंबर डेफिनेटली बढ़ सकते हैं। और गाइस मैं इसको गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि आपके नंबर बढ़ेंगे, क्योंकि गाइस मुझे प्रीवियस ईयर का फुल कॉन्फिडेंस है, क्योंकि मैंने बहुत से ऐसे स्टूडेंट के Result check किए थे जिनका नंबर बढ़ा था। तो इस बार भी गाइस सेम ऐसे होगा और आपके नंबर बढ़ेंगे। तो bye bye, take care. Channel पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और गाइस अगर कोई आपको लेटेस्ट अपडेट चाहिए bteup के रिगार्डिंग तो आपको क्या करना है, गूगल पे सर्च करना है boards exam dot com and यहाँ पे आप बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे गाइस आप यहाँ पे क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे आपको डेस्कटॉप मोड में ऑन कर लेना है। जैसे गाइस आप डेस्कटॉप मोड में ऑन करोगे यहाँ पे आप देख पाएंगे bteup event semester result 2022 है। तो यहाँ पे क्लिक करके आप सब लेटेस्ट अपडेट का पता लगा सकते हैं कि आपका Result कब आएगा, क्या आएगा। यहाँ पे आपको मैं दिखा दे रहा हूँ ताकि आप सब पल पल की अपडेट यहाँ से आकर लेते रहें। गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे latest news का ऑप्शन है, कोई भी लेटेस्ट अपडेट आएगा तो यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई क्वेश्चन हो गाइस आप कमेंट करना, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। Bye bye, take care.